इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं general science यानी सामान्य विज्ञान के top twenty one liner quiz और इस सीरीज का होने वाला है पार्ट नंबर इक्कीस। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहला प्रश्न है, मानव शरीर में खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? क्या आप खून को बाहर निकाल लेंगे जमता है, लेकिन मानव शरीर में क्यों नहीं जमता है? तो नहीं जमता है हिपेरिन नामक प्रोटीन होता है मानव शरीर में जो खून को जमने नहीं देता है। नेक्स्ट नंबर दो, कुनैन किससे प्राप्त होता है? तो होता है सिनकोना वृक्ष से। जो कुनैन होता है किससे प्राप्त होता है? सिनकोना के वृक्ष से। नेक्स्ट है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? यानी इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है? तो होता है अग्नाशय से। नेक्स्ट है नंबर चार, रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? ये होते हैं लिम्फोसाइट के द्वारा। रुधिर के प्लाज्मा में लिम्फोसाइट्स के द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है। नंबर पाँच है, लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है प्लीहा को। देखिए लाल रक्त कणिका यानी कि R V C, red blood cells, इनका जीवन काल 120 दिन होता है। अब इनका शमशान आ जाए, कब्रगाह आ जाए या कब्रिस्तान आ जाए, किसको कहा जाता है? प्लीहा को। नेक्स्ट है, मानव शरीर में ईंधन का कार्य करता है। तो मानव शरीर में जो ईंधन का कार्य करता है ये करता है कार्बोहाइड्रेट। ये मानव शरीर में ईंधन का कार्य करता है। नंबर सात है, कैप्सूल का आवरण बना होता है तो किसका बना होता है? स्टार्च का। इसलिए कैप्सूल को पूरा खाने के बाद थोड़ी देर बाद क्या होता है, ये इसमें जाकर पेट में घुल जाता है। तो किसका बना होता है? स्टार्च का। नेक्स्ट है, रक्त की अशुद्धियाँ किस अंग में जाकर छनती हैं? तो जन छनती हैं वृक्क में यानी कि किडनी में। नंबर नाइन है, दांतों से खून गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो विटामिन सी। विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड होता है, यानी एस्कॉर्बिक अम्ल होता है। और ये जो प्रचुरता में पाया जाता है आंवले में या खट्टे पदार्थों में। नेक्स्ट है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट, तो विटामिन बारह में कोबाल्ट पाया जाता है और साइनोकोबालामिन इसका रासायनिक नाम होता है। इलेवन है, श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया में श्वसन की क्रिया। बारह है, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी के, के कारण होता है? तो होता है विटामिन ए से रतौंधी रोग, और इसका जो रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल होता है। नेक्स्ट है थर्टीन, मिनी माता रोग किसके कारण होता है? तो होता है जल में मरकरी के प्रदूषण से, यानी जो मिनी माता रोग है जल में मरकरी का जब प्रदूषण होता है तो इसके कारण होता है। फोर्टीन है, मानव त्वचा का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो डर्मेटोलॉजी, यानी डर्मेटोलॉजी क्या होता है? इसमें मानव की त्वचा का अध्ययन किया जाता है।
नेक्स्ट है फिफ्टीन, मानव शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, तो यह है अग्न्याशय, सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि। सिक्सटीन है, मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी प्राय बनी होती है, तो बनी होती है कैल्शियम ऑक्सीलेट की। नेक्स्ट है सेवनटीन, निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? तो ये होती है अंडवाहिनी में। निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? अंडवाहिनी। नेक्स्ट है एटीन, बर्फ पानी पर क्यों तैरता है? क्यों? क्योंकि बर्फ का जो घनत्व है वो पानी के घनत्व से कम होता है। नाइनटीन है, यूरिया को किसके द्वारा रक्त से अलग किया जाता है? तो किया जाता है गुर्दे के द्वारा। ट्वेंटी है, प्रकाश वर्ष मात्रक होता है, तो किसका होता है? दूरी का। तो यहाँ पर हमने आज के ट्वेंटी क्विज कंप्लीट किए हैं। आई होप वीडियो पसंद आई हो, इसको लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।